हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत और आज के इस वीडियो में हम एक और आईपीओ का एनालिसिस करने जा रहे हैं और ये आईपीओ आपका कंस्ट्रक्शन फील्ड की कंपनी है और जिसका मेनली प्रेजेंस आपका पंजाब में है। जी हाँ, यहाँ पे हम बात करें deepak builders and engineers limited के आईपीओ के ऊपर और इस आईपीओ का आज की इस वीडियो में हम डिटेल एनालिसिस और रिव्यू करके बताएंगे कि इस आईपीओ में पैसा लगाना है यानी इसमें आपको अप्लाई करना है या फिर पैसा नहीं लगाना है, सिंपली इस आईपीओ को अवॉइड कर देना है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये IPO as a listing gains हमें कुछ प्रॉफिट बना के देगा या फिर नहीं देगा, और देगा तो कितना देगा, सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। बस आपको इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना और कहीं भी स्किप नहीं करना, नहीं तो कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप मिस कर देंगे और डिसीजन सही नहीं हो पाएगा। तो ये कंपनी काम क्या करती है इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन और भी कई सारे आईपीओ आने जा रहे हैं जिसमें आपका एप्सकॉन इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड का भी नाम है और ये आईपीओ होपफुली नवंबर मंथ के फर्स्ट वीक में आ सकता है। तो ये आईपीओ या फिर इसके बाद जो भी आईपीओ आएगा सबका हम एनालिसिस यहीं पे करेंगे और आपको क्लियरली बता देंगे कि कौन से आईपीओ में आपको अप्लाई करना है या फिर अवॉइड करना है, और ये डिसीजन आप खुद से भी ले सकते हैं। हम सारे डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे, इसलिए जो भी लोग पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं जल्दी से जल्दी अभी जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि आईपीओ एनालिसिस वीडियो सही टाइम पे आपके पास पहुंच जाए। तो सबसे पहले deepak builders and engineers limited काम क्या करती है इसके ऊपर बात करें तो ये आपका one of the leading construction company है जो कि आपका रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट भी कंप्लीट करती है, इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट भी कंप्लीट करती है, कमर्शियल प्रोजेक्ट भी कंप्लीट करती है और इसके पास अच्छा खासा एक्सपर्टाइज और एक्सपीरियंस है और इसने कई सारे यूनिक प्रोजेक्ट्स को भी फिनिश करा है। तो यहाँ पे अगर हम इसके कुछ यूनिक प्रोजेक्ट्स के ऊपर फोकस करें तो आप देख सकते हैं कि इसने क्या-क्या बनाया। थ्री डी डॉम्स एट जंगे आज़ादी जो कि आपको करतारपुर पंजाब में देखने को मिल जाएगा। उसके बाद हेरिटेज वॉक जो कि गोल्डन टेम्पल अमृतसर, अ, कॉरिडोर में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और ये जो आपको पिक्चर में दिख रहा है यही आपका थ्री डी डॉम्स जंगे आज़ादी जो कि करतारपुर में। इसके अलावा ये आपका इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम भी बनाया है मोहाली पंजाब में। और दिल्ली का जो एम्स है इसमें आपका जो फायर रैंप्स है ये भी यही कंपनी बनाया है जो कि स्टील स्ट्रक्चर उसमें इंक्लूड किया गया है। तो इसके पास काफ़ी एक्सपर्टाइज है और अच्छे-अच्छे प्रोजेक्ट को सही तरीके से फिनिश किया है। लेकिन एक और चीज़ ध्यान रखना होगा कि इसका जो मेनली प्रेजेंस है वो पंजाब में ही मेनली प्रेजेंस है। अब इसको आप दो तरीके से ले सकते हैं, चाहो तो पॉजिटिव ले लो कि अपना एक स्पेसिफिक एरिया चूज करा है और वहाँ पे अपना एक्सपर्टाइज बना के रखा है और पंजाब में इसको ढेरों गवर्नमेंट प्रोजेक्ट भी मिलते हैं।
लेकिन अगर आप इसको चाहो तो निगेटिव वे में ले सकते हो, यानी एक पार्टिकुलर एरिया में ही इसका प्रेजेंस है और वहाँ पे अगर इसको कोई खास प्रोजेक्ट नहीं मिलता है तो इसके रेवेन्यू, प्रॉफिटेबिलिटी और फाइनेंशियल्स पे सीधे इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। तो कंपनी काम क्या करती है वो तो हमने देख लिया, लेकिन सिर्फ उसके बेसिस पे कुछ डिसीजन लेना सही नहीं होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आईपीओ टाइमलाइन और आईपीओ डिटेल्स देखते हैं, फिर हम फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और उन सब के बाद हम एक कंक्लूजन पे पहुंचेंगे। तो सबसे पहले ये जो आईपीओ ओपन होने जा रहा है ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को ओपन होगा और ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को क्लोज होगा और सेम डेट आपको WAAREE रिन्यूएबल एनर्जी का भी आईपीओ आने जा रहा है, जिसका हमने डिटेल एनालिसिस ऑलरेडी कर लिया और उसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाया। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, वहां पे जाके आप उस वीडियो को जरूर देखिए कि उस वीडियो में हमें अप्लाई करना या फिर अवॉइड, और दोनों में से किसी एक आईपीओ को सिलेक्ट करना है तो वो कौन सा आईपीओ होगा, ये आईपीओ होगा या फिर WAAREE रिन्यूएबल एनर्जी वाला आईपीओ होगा। अलॉटमेंट डेट की बात करें तो 24 अक्टूबर को आपको पता चल जाएगा कि अलॉटमेंट मिला है या फिर नहीं मिला है। नहीं मिलता है तो ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर को रिफंड मिल जाएगा और 28 अक्टूबर यानी अक्टूबर मंथ का जो लास्ट मंडे है उस दिन इसका लिस्टिंग होने जा रहा है। उसके बाद अगर हम आईपीओ डिटेल्स के ऊपर फोकस करें तो प्राइस बैंड जो रखा गया है 192 से 203 का प्राइस बैंड रखा गया। लोअर प्राइस बैंड तो भूल ही जाइए, 203 अपर प्राइस बैंड, यही ध्यान रखने, यही ध्यान रखना आपको। लॉट साइज 73 शेयर्स का रखा गया और सिंगल लॉट के लिए भी इस आईपीओ में अप्लाई करते हैं तो मिनिमम फंड चाहिए होगा 14,819 का। इशू साइज आपका टू, टू सिक्सटी करोड़ का इशू साइज है, जिसमें से फ्रेश इशू लगभग आपका 217 करोड़ है। यानी ये कंपनी, ये पैसा कंपनी के पास जा रहा है, कंपनी करेगी क्या इस पैसा का, तो जो कंपनी के पास कर्ज है वो कर्ज कम करने का भी काम करेगी। और ओ एफ एस यानी लगभग आपका 42.83 करोड़ का ओ एफ एस है, यानी इसमें ओ एफ एस है तो आईपीओ का वैल्यूएशन थोड़ा सा महंगा हो सकता है, तो उस पर हमारी पैनी नजर रहेगी। तो आईपीओ डिटेल्स और टाइमलाइन देख लिया। अब हम चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट फाइनेंशियल्स, और वहां से हमें पता चलेगा कि कंपनी फंडामेंटली कितना स्ट्रांग है या फिर कितना कमजोर है। तो अब हम पहुंच गए हैं फाइनेंशियल्स पे deepak builders and engineers limited के। सबसे पहले अगर हम एसेट्स के ऊपर बात करें तो एसेट्स में हमें ठीक ठाक सा ग्रोथ देखने को मिला। रेवेन्यू पे आपको नजर दौड़ाना है। एफ वाई ट्वेंटी टू में थ्री सिक्सटी फोर करोड़ का रेवेन्यू किया था, एफ वाई ट्वेंटी थ्री में आपका इंक्रीज हुआ है और फोर थर्टी फाइव का रेवेन्यू किया है। और एफ वाई ट्वेंटी फोर की बात करें तो यहाँ भी हमें ग्रोथ कॉन्सिस्टेंस देखने को मिला है, फोर थर्टी फाइव करोड़ के रेवेन्यू से फाइव हंड्रेड सिक्सटीन करोड़ के रेवेन्यू पे पहुंचा है। और F Y twenty four sorry F Y twenty four twenty five की अगर हम फर्स्ट क्वार्टर की बात करें तो यहाँ पे रेवेन्यू सिर्फ आपका 106 करोड़ का हुआ है।
दैट मीन्स टू अगर हम इसको चार से मल्टीप्लाई भी कर दें तो जो एफ वाई ट्वेंटी फोर में रेवेन्यू हुआ उसके बराबर रेवेन्यू पहुंचना मुश्किल है। और जब आईपीओ आता है तो जो भी लास्ट डेट, जो भी लास्ट डेट आ रहा था उसको थोड़ा सा इंप्रूव करने की कोशिश किया जाता है कंपनी की तरफ से, और उसके बाद भी अगर ये डेटा है तो थोड़ा सा कंसर्न वाली बात होगी कि रेवेन्यू एफ वाई ट्वेंटी फाइव में क्या मेंटेन कर पाता है या नहीं कर पाता, वो देखने वाली बात होगी। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 17 करोड़ का प्रॉफिट था एफ वाई ट्वेंटी में, जो कि थोड़ा सा मामूली सा इंक्रीज होके 21 करोड़ करीब पहुंच गया एफ वाई ट्वेंटी थ्री में। अब यहाँ पे देखिए जो प्रॉफिट है वो 21 करोड़ से सीधे आपका 60 करोड़ पहुंच गया, यानी तीन गुना, ऑलमोस्ट 300% का ग्रोथ हमें प्रॉफिट में देखने को मिला, लेकिन रेवेन्यू में उस तरह का ग्रोथ देखने को नहीं मिला है। तो ये प्रॉफिट कहाँ से आया, इसके ऊपर भी सवाल उठ जाता है। और एफ वाई ट्वेंटी फोर की भी अगर हम बात करें तो सिर्फ फर्स्ट क्वार्टर में 14 करोड़ का प्रॉफिट आया है। इस लिहाज से भी अगर हम देखें तो एफ वाई ट्वेंटी फोर के बराबर ही आपका प्रॉफिट देखने को मिलेगा, कोई खास ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगा। तो जो फर्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट है वो उतना बेहतर नहीं है। बाकी नेटवर्थ रिजर्व एंड सरप्लस आप देख सकते हैं। एक और कंसर्न वाली बात है, टोटल बोरोइंग यानी डेप्ट पाँच सौ सोलह करोड़ का रेवेन्यू के अगेंस्ट एक सौ तिरपन करोड़ का कर्ज, ये आपका अच्छा खासा है। और अगर हम लास्ट क्वार्टर से ही कंपेयर करें तो यहाँ पे 106 करोड़ का रेवेन्यू किया है, लेकिन इस एक क्वार्टर में ही इसने एक सौ तिरपन करोड़ का कर्ज ले लिया है, जो कि पूरा एफ वाई ट्वेंटी फोर में इसने एक सौ तिरपन करोड़ का कर्ज लिया था, लेकिन यहाँ पे एक क्वार्टर में ही कर्ज ले लिया है। तो ये दिखा रहा है कि कंपनी का जो फाइनेंशियल्स है आने वाले टाइम में थोड़ा सा इनकॉन्सिस्टेंसी देखने को मिल सकता है, और अगर आप आईपीओ में अप्लाई कर रहे हैं तो इस पॉइंट को देखना होगा। ओवरऑल अगर हम देखें तो फाइनेंशियल्स को ठीक ठाक बोल सकते हैं, एक दो क्वार्टर खराब होता है लेकिन बाद में इंप्रूव कराया जा सकता है, लेकिन जो डेप्ट वाला इशू है इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं इसके वैल्यूएशंस पे, जहां से पिक्चर थोड़ा सा और क्लियर होगा कि इस आईपीओ में हमें करना क्या है, अप्लाई या फिर अवॉइड, दो ही काम आप कर सकते हैं। तो रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो आठ परसेंट करीब लोअर साइड पे, तो चलिए ठीक ठाक है, कंसीडर किया जा सकता है। Return on capital employed that means to R O C E, ये भी आपका नौ परसेंट करीब है। डेप्ट टू इक्विटी जिसका डर था वही हुआ जीरो पॉइंट नाइन परसेंट करीब, यानी डेप्ट आपका थोड़ा सा हायर साइड पे यहाँ पे दिख रहा है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी आपका साढ़े नौ परसेंट करीब है, नाइन पॉइंट फाइव परसेंट करीब है। Price to book value four point six percent करीब रखा गया, मतलब प्राइस टू बुक वैल्यू थोड़ा सा हायर साइड पे रखा गया। अब कंपनी का मेनली प्रेजेंस जो है वो पंजाब स्टेट में, पंजाब से बाहर कोई प्रेजेंस नहीं है, और इसका कॉम्पिटिटर भी काफ़ी खतरनाक है जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा। और कंपनी के पास कर्ज भी है और जो एफ वाई ट्वेंटी फाइव का फर्स्ट क्वार्टर है वो भी बढ़िया परफॉर्म नहीं किया है। तो इन सब के लिहाज से कंपनी का प्राइसिंग थोड़ा सा कम किया जा सकता है, यानी कंपनी का जो प्राइस बैंड है, अपर प्राइस बैंड 203 है, यही इसका अपर प्राइस बैंड अगर आपका 190 के आसपास रहता है तो ये आईपीओ बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव बन जाता है। लेकिन कंपनी हमसे ज़्यादा समझदार है, वो बेहतर डिसीजन लेगा कि करना क्या है, हमें बस एनालाइज करना है कि यहाँ पे इस आईपीओ में हमें करना क्या है। तो सबसे पहले अगर हम प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो 13% का प्रॉफिट मार्जिन है, तो थोड़ा सा आईपीओ यहाँ पे एक्सपेंसिव लग रहा है, लेकिन चलिए हम इसके पीयर्स के साथ कंपेरिजन करते हैं और देखते हैं कि ये वाकई एक्सपेंसिव है या नहीं है। और हमें ये भी देखना होगा कि लिस्टिंग गेंस के स्कोप है या नहीं है। आप वही जानना चाहते हैं वो भी बताऊंगा, बस थोड़ा सा इंतजार। अब यहाँ पे आप लिस्टेड पीयर्स देखिए, Ircon international well known company है, अहलूवालिया कॉन्ट्रैक्ट बहुत ज़्यादा इसका ऑल ओवर इंडिया में प्रेजेंस है, पीएसपी प्रोजेक्ट शायद नाम आपने ज़्यादा नहीं सुना होगा, लेकिन आईटीडी सीमेंटेशन तीन जो है, इरकॉन, अहलूवालिया और आईटीडी सीमेंटेशन, ये दिग्गज कंपनी है इस फील्ड में और अपना रेपुटेशन बना चुका है। लेकिन ये अभी अपना उतना बेहतरीन रेपुटेशन नहीं बनाया, सिर्फ पंजाब में इसका ठीक ठाक प्रेजेंस है, वहाँ पर रेपुटेशन बनाया है, पंजाब के बाहर उतना ज़्यादा एक्सपर्टाइज नहीं है इसके पास। उस लिहाज से अगर हम सबसे पहले प्राइस टू बुक वैल्यू के ऊपर बात करें, जहां पे कंसर्न है 4.68 का प्राइस टू बुक वैल्यू है, जबकि अगर हम इरकॉन इंटरनेशनल की बात करें तो इसका प्राइस टू बुक वैल्यू आपका 3.64 टाइम्स है, अहलूवालिया का 4.75 के टाइम्स, यानी अहलूवालिया के बराबर ये प्राइस टू बुक वैल्यू रखा है, जो कि किसी भी एंगल से ठीक ठाक नहीं माना जाएगा। और इस सेक्टर की सबसे छोटी कंपनी यही है अगर हम लिस्टेड पेयर्स की बात करें तो। तो अभी इसको अपने आप को स्टैब्लिश करना है, जबकि ये सब बहुत दिन पहले ही स्टैब्लिश कर चुके हैं। हाँ, एक चीज़ का स्कोप यहाँ पे रखा, पी वाइज बहुत सस्ता किया है। इस सेक्टर के पी की अगर बात करें तो 21 का पी है और आईटीडी सीमेंटेशन सबसे हायर वैल्यूएशंस पे पी वाइज अगर हम देखें तो 31 के पी पे, लेकिन ये आपके 12 के पी पे अवेलेबल है। मतलब थोड़ा सा पी वाइज गुंजाइश तो रखा है कि छोटा मोटा लिस्टिंग गेंस मिल सकता है, लेकिन मिलेगा या नहीं मिलेगा वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो एक काम थोड़ा सा सही किया, बाकी आप मार्केट कैप, रेवेन्यू और PAT that means to profit after tax देख सकते हैं, बाकी सबसे भी आप कंपेरिजन कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स्ड सा रिएक्शन आ गया है कि लिस्टिंग गेंस मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो चलिए उस पॉइंट को क्लियर करते हैं, लेकिन उससे पहले पॉजिटिव निगेटिव्स के ऊपर भी बात करना तो बनता ही है। तो अगर हम पॉजिटिव निगेटिव्स के ऊपर बात करें तो सबसे पहला ट्रैक रिकॉर्ड काफ़ी स्ट्रांग है, जो कि मैंने आपको बताया था, मल्टीपल प्रोजेक्ट है, डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है और गवर्नमेंट की तरफ से भी अच्छा खासा प्रोजेक्ट मिलता है। ये सारे पॉजिटिव। निगेटिव्स के ऊपर बात करें तो सबसे पहला निगेटिव है कंपटीशन। इस फील्ड में कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा हाई है और आपने देखा है कि कितने दिग्गज इसके लिस्टेड पीयर्स में आते हैं। आईपीओ वैल्यूएशंस के लेके थोड़ा सा कंसर्न बना हुआ है, ये भी निगेटिव है। एग्जीक्यूशन रिस्क ये कोई खास निगेटिव नहीं है, क्योंकि ये कंपनी ऑलरेडी बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट को फिनिश करा, तो एग्जीक्यूशन रिस्क यहाँ पे नहीं है और प्रमोटर्स भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस भी है। तो चलिए फाइनली अब हम चलते हैं जिस पेज का आप सब लोगों को इंतजार है और फाइनल कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। तो अगर हम ग्रे मार्केट में बात करें तो इस आईपीओ का थोड़ा सा डाइल्यूटेड डिमांड है, यानी ये ग्रे मार्केट में 27 रुपीज़ के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, इतने प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है एज ऑन 17 अक्टूबर 2024। और पहले ही क्लियर कर देना चाहूँगा, जो आपका ग्रे मार्केट प्रीमियम है डेली चेंज होता है। आईपीओ के नेम के साथ आप जीएमपी डालें और गूगल पे सर्च करें, डेली आपको जीएमपी अपडेट देखने को मिल जाएंगे। अभी 27 है, कल होके ये आपका 50 भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है। तो सिर्फ ग्रे मार्केट प्रीमियम के भरोसे आईपीओ अप्लाई नहीं करना, इसलिए मैं सारा डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूं और उसके बाद डिसीजन आप खुद से भी ले सकते हैं। बाकी lot size, upper price band, fund आप यहाँ पे देख सकते हैं किस प्राइस पे लिस्ट होगा। अगर हम वो बात करें तो आज के डेट के अकॉर्डिंग जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है उस लिहाज से ये आपका 230 के करीब लिस्ट हो सकता है। अब आप सोच रहे हैं कि निगेटिव लिस्टिंग के चांसेस यहाँ पे है या नहीं है, तो वो मैं क्लियर कर देना चाहूँगा कि 10 टू 15% यहाँ पे चांसेस हैं कि आईपीओ आपका निगेटिव लिस्टिंग दे सकता है, लेकिन लगभग आपका 85% चांसेस है कि ये आईपीओ पॉजिटिव लिस्टिंग देगा। यानी निगेटिव लिस्टिंग के चांसेस तो हैं लेकिन बहुत कम चांसेस हैं, मैंने परसेंटेज वाइज भी आपको बता दिया है। और वर्स्ट केस में अगर हम बात करें तो ये लगभग आपका 190 के आसपास लिस्ट हो सकता है, इससे ज़्यादा लिस्ट, इससे नीचे लिस्ट होने के चांसेस कम है अगर मार्केट का मूड माहौल खराब रहा तो। बेस्ट केस में अगर हम बात करें तो ये आपका 250 करीब लिस्ट हो सकता है, 250 से ऊपर लिस्ट नहीं होगा और इससे ज़्यादा उम्मीद भी आपको नहीं करना है। वैसे ऑन एन एवरेज 230 के आसपास इसी प्राइस के आसपास लिस्ट होने के चांसेस बन रहे हैं। अब कितना लिस्टिंग गेंस मिलेगा, चलिए इस पॉइंट पे आते हैं। तो अगर हम वर्स्ट केस में बात करें, अगर ये 190 करीब लिस्ट हुआ तो यहाँ पे लगभग आपको 700 के आसपास लॉस हो सकता है, इससे ज़्यादा लॉस नहीं होगा, यानी मैक्सिमम लॉस आपका 700 के आसपास हो सकता है, पॉसिबिलिटीज हैं। और मैक्सिमम अगर हम प्रॉफिट की बात करें जो कि 250 पे लिस्ट होता है तो लगभग आपका 3500 के करीब प्रॉफिट मिल सकता है। बीच की अगर हम बात करें तो ऑन एन एवरेज 2000 के आसपास ये प्रॉफिट दे सकता है, यानी 13% करीब यहाँ पे लिस्टिंग गेंस मिल सकता है। तो फाइनल डिसीजन अब यहाँ पे करना क्या है, तो अगर आप 700 का रिस्क लेना चाहते हैं 1500 के प्रॉफिट के लिए तो आप इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आप 1500 कमाने के लिए 700 रुपये का रिस्क लेना नहीं चाहते हो तो सिंपली इस आईपीओ को आप जाने दीजिए। तो डिसीजन अब आपके हाथ में छोड़ दिया है कि आपको क्या करना है, क्योंकि यहाँ पे मिक्स्ड सा रिएक्शन है। कुछ लोगों को लगेगा कि अप्लाई करना चाहिए, कुछ लोगों को लगेगा कि अवॉइड करना चाहिए। तो आप इस आईपीओ में क्या कर रहे हैं, मैंने सारा कुछ बता दिया, जो भी प्रोबेबिलिटी हो सकता है सब कुछ मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप क्या कर रहे हैं, इस आईपीओ में अप्लाई कर रहे हैं या फिर इस आईपीओ को अवॉइड कर रहे हैं। सो that's all, इस वीडियो में इतना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें किसी और आईपीओ का एनालिसिस करेंगे। सो that's all, जय हिंद।